आखिरी सांस तक लड़ा, फिर हो गया कुर्बान। शहीद के इस शहादत को देश का सलाम। जम्मू कश्मीर में देश की सुरक्षा में तैनात सीआरपीएफ का एक जवान शहीद हो गया। आतंकवाद से लड़ाई में देश ने एक जाबाज खो दिया। घटना जम्मू कश्मीर के श्रीनगर की है, जहां आतंकियों ने सीआरपीएफ के तिहत्तरवें बटालियन के पोस्ट पर हमला कर दिया था। आतंकियों के किए गए इस हमले का जवाब देते हुए सीआरपीएफ के जवानों ने दो आतंकवादियों को मार गिराया और तीसरे को घायल कर दिया। लेकिन आतंकवादियों से मोर्चा लेते हुए सीआरपीएफ के जवान रमेश रंजन के सिर में गोली लग गई। फिर भी वो डटे रहे, लड़ते रहे और आतंकवाद से इस लड़ाई में आतंकवादियों से जीत गए। बताया जा रहा है कि उनके सिर में दो गोलियाँ लगी थी, लेकिन वो फिर भी डटे रहे और उन्होंने पहले आतंकियों को ढेर किया और फिर शहादत ली। शहीद रमेश रंजन बिहार के भोजपुर के रहने वाले हैं, जिनकी उम्र 31 साल थी। जिस समय आतंकियों ने सीआरपीएफ के जवानों पर हमला किया, उस दौरान वहां सीआरपीएफ के कुल तेरह जवान तैनात थे। शहीद रमेश रंजन ने दो आतंकियों को मार गिराया और एक आतंकी को गंभीर रूप से घायल करने में गजब का जज्बा दिखाते हुए अपने साथियों की जान बचाई। सिर में गोली लगने के बाद भी वो आतंकियों पर फायरिंग करते रहे और लड़ते लड़ते ही देश की रक्षा में अपने प्राणों की आहुति दे दी। शहीद को श्रीनगर के सीआरपीएफ कैंप में श्रद्धांजलि दी गई। उसके बाद उनके पार्थिव शरीर को एयरलिफ्ट करके दिल्ली लाया गया और उसके बाद उनके पैतृक निवास बिहार के लिए रवाना कर दिया गया।